तीज तोहरों का समय शुरू हो गया है और हम सभी के घर में मिठाई तो जरूरी बनती है तो आज मैं आपके साथ शेर करने जा रही हूँ एक तम हलवाई जैसे बहुत बहुत टेस्टी, सौफ्ट और दानेदार बेशन सूजी के लड़ू आज मैं आपके साथ जो तरीका शेर करने जा रही हूँ उसे कोल भी बना सकता है, बहुत ही आसान, मातर चार चमबच घी में, आप एक आसान तरीके से कम महनत में और बहुत ही स्वाधिस्ट ऐसे के भू में घुल जाएं, जरा भी उसमें ड्राइनेस नहीं होगी, नहीं सकत ह एक गम ऐसे बनेंगे लड्डू के उसका रसीला स्वाध आपके भू में घुल जाएंगा, हाई एबरीवन, मैं हूँ पारूल, कुक्वित पारूल में आपका बहुत-बहुत स्वाधत है, श्रू करने से पहले फ्रेंड्स, आप सभी लोगों से निवेधन है कि आगर आप भी घर की कटोरी सेट कीजे, आपको किसी बजन वगरा करने की जरूती नहीं, उसी कटोरी के अनुसार आप सारा मेजरमेंट कर सकते हैं, तो अगर आप कोई कटोरी लेने, उससे आप डिल कटोरी सूझी ले, यह हो गई एक कप और यह आदा कप, यानि जो मैने कप लिया है उसी का आदा कप, और अब इसमें जाएगा डिल कप बेशन, तो यह हो गया एक कप बेशन, उसी कप से, और आदा कप, यानि हमने डिल कप सूझी ली और डिल कप बेशन, दोनों ही चीज आपको बराबर मत्रा में लेनी है, हमारे लड्डू एक दम नरम और सौफ्ट तयार तो उसके लिए सबसे जरूरी है घी, तो यहां मैं ले रही हूँ, इस चार बड़े चममच घी, यह बहुत ही जरूरी है, सही मॉयन रहेगा, तो जो लड्डू बनेंगे, बिलकुल सकत नहीं हो, उसने एक अलग ही स्वाद आएगा, तो यह हम डाल देंगे, चार बड़े दिनकता है घी, अब घी को अच्छी तरीके से सूजी और बेसल के साथ मिक्स करेंगे, घी की मातरा थोड़ा इस पे भी ड़िपंड करेंगे, कि जो आप ने सूजी और बेसल लिया है, वो पहतने अधिये ञी बारीख लिए है, थोड़े अगर मोटे होंगे थोड़ा सा घी जादा भी लग सकता है यानि पाच्छे चमच भी लग सकता है तो देखिए इस तरह से आप गी को बढ़िया से मिक्स कर लें अब हमें कैसे पता चलेगा कि हमने गी बिल्कुल डाला यह नहीं तो आप इस तरह मुठी बांद कर देखिए बंद राय पिखर नीरा तो यह स्वा तो कभी कभी क्या होता है कच्चापन नहीं जाता है सूजी बेसन उतने बढ़िया से बुनने ही पाते है या फिर इतने जादा बुन जाते है थोड़ा सा कड़वाहाट आ जाती है वह सब कोई परिशानी नहीं होगी यह लट्डू एकदम मॉइस्ट सॉफ्ट और एकदम स्वाद होता है आप खाके देखिएगा जनरल सूजी वेसन की चो लट्डू बनाए जाते हैं उसे कहीं ज्यादा अलग और सॉफ्ट मेस होती है और यह देखिए मैंने बिलकुल बढ़िया एक सत्त आटा इसका लगा लिया है वैसे भी सूजी डाली है सूजी दा पानी और इसके इसी तरह के छोड़ चोड़े पेड़े मुठिया जैसे बना लेंगे तो पूरे आटे की इस तरह की हम मुठिया तयार कर लेंगे देख रहे हैं आप इस तरह से अब आप रखिए गेस पर कड़ाई फ्लेम को कर दीजे मीडियम और इसमें हम डालेंगे दो चमच गी फ्रेंट्स ये स्टेप करना पूरी तरह ओप्शनल है अगर आप लाइक करें तो कीजेगा वरना आप इसके बगएर भी तयार कर सकते हैं घी को करेंगे थोड़ा सा गरम और ये मैंने लिये हैं थोड़े से ड्राइफ रूट्स लड़ू में डालने के लिए तो ये मैं दूसरा में इसको कर रही हैं थोड़ा सा फ्राइए इससे क्या होगा ना ड्राइफ फुट्स में जो स्वाद आता है बुने का उसका बहुत ही बढ़िया फ्लेवर लगता है अगर आप डारेक्ट इस तरह डालना चाहें तो ऐसे भी डाल सकते हैं बिना फ्राइए तो अब उसी कड़ाई में डालिए थोड़ा कोकिंग ओईल और जो मुठिया हमने अभी बनाई ना उनको धीरी-दीरे करेंगे हम लो मीधियम फ्लेम पर इसको हम गोर्डन होने तक फ्राइए और अच्छी हीट आ रही है और धीरे-धीरे जो मुठिया हमने अभी तयार की ना इनको यह कम कच्छा पना रहा है बिल्कुल रहे गई नहीं तो जितनी स्पेसे कड़ाई में उसे साब से पीसे को डाल दें आभी बिल्कुल टच नहीं करेंगे जब यह थोड़ी सिक्स ही जाएंगी तब हम इसको उलट-पलट करेंगे कुछ देर बाद इस तरह से उलट-पलट एक चम्मत से आप इसको कर दें बहुत ही प्यारा देख सकते हैं आप गोडन कलर आ गया है बस इस स्टेश पर हम सारी ही पीसे को निकान देंगे परफेक्ट और यह लिजे मैंने सारी ही पीसे को बढ़िया से फ्राय कर लिया है लो मीडियूम फ्लेम पर और एक्टम बढ़ तो हम चीनी लेंगे डेड़ कप यानी वन औनहाफ कप क्योकर हमने डेर कप शूजी ली घर कप शूजी ली हम यह पर चीनी लेंगे यानी वन ए उसी कप का आधा कप Glass तो जो कप हमने लिया ना एक कप उसे थोड़ा सा कम होता है तीन चौथाई कप अब मीडियूम फ्लेम पर फटाफट चीनी को गुलने देंगे इसके लिए मैं कोई चाशनी नहीं बनानी ना कोई एक तार ना कोई दो तार सिफ चिप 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 पन जैसे शेहत को अगर चू सबसे बड़ी परिशानी यहीं आती है अकसर लोग वहां गलती कर देते हैं या तो आपकी चाशनी कड़क हो जाती है या दो तार की बन जाती है जिसके इस कारण लिड़ू बहुत सक्त हो जाते हैं अगर आप जादा मीठा पसंद करते हैं तो या चीनी की मातर थोड़ी ब बीच में देख रहे हैं यह जो बीच में जो तार है बस यह चिप चिपापन यह है इंडिकेशन प्रॉपर चाशनी का तुरंट से गैस को कर दीजे बंद क्योंकि थंडी होने पर यह थोड़ी और गाड़ी हो जाएगी लीजे इतनी देर में मुठिया के पीसे भी हो गए ह और जब हमारे मुठिया के सारे पीसे भी थंडे हो आप धीरे धीरे करके इसमें हम पीसे को डाल देंगे और दर असको थोड़ा सा पीस लेंगे जिसे सब पीस दानेदार सॉफ्ट पाउडर हमारा तयार हो जाए तो इसको हलका दर-दरा सा पीस लेते हैं और यह देखे है सोफ्ट दानेदार दरदरा मिक्स तयार हुआ है लड़ू के लिए आप इसमें ये नोटिस कर रहे हैं कि जो सूची है बिल्कुल बड़िया फूल गई है एक दम स्वाद आएगा जबर्दस जराभी हाड नहीं लगेगी आपको खाते वक्त अस हमारा रेडी हो गया सब कुछ अब आप इसमें डालिए आदा छोटी चमच इलाइची पाउडर फ्लेवर के लिए अब गए इसमें हमारे रोस्टेट ड्राइफ फूट्स मेरे पास थोड़े से बारी कटेवे पिस्ता भी रखे वे थे तो सुन्दर सी लुकिंग आ जाएगी ये भी डाल देती हूँ अब डैलिए छाष्णी जो भी बना के रखवती हूँ लूफ बस चाष्णी को हल्की सी गरम बहुत हल्की गरम जयादा गरव मैं लिख यह थोड़ी-घरके डालिए हल्के हाथ से जहाँ लड़े चाष्णी को कीजीये जनी जरुआरव फश पन्दजाए हमारे लड़ब उ बस इसमें से लीजे एक नीबू के बराबर की बॉल और इस तरह से दबाते हुए दोनों हाथ से हम इसके परफेक्ट लड्डू तयार करेंगे इस तरह दबाते हुए गोल कर लें और ये देखिए कितना बड़िया हमारा लड्डू तयार हुआ है लग रहा है न एक दम सुपर टेस्टी तो सारे ही लड्डू बिलकुर इसी तरह तयार करेंगे और ये लीजे बिलकुर तयार है एक दम दानेदार सौफ्ट हलवाई जैसे बहुत-बहुत स्वादिस्ट मुह में घुल जाने वाले बेसन सूजी के लड्डू और ये देखिए मैं आपको पास से दिखा रही हूँ आप इसका दानेदार टेक्च्चर देखिए आप इसके टेक्स्चर से अंदार लगा सकते हैं कि ये कितने नरम और दानेदार बने होंगे पूरे देर दो महीने तक आप इसे एंजॉय कर सकते हैं जैसे ये आज दिख यही खास बात है इन बेशन सूजी लड़ो की इतना टेस्टी स्वादे इनका कि जब आप खाएंगे तो दानदर सूजी जो बिल्कुल भी सकत नहीं है और बेशन का भुना हुआ फ्लेवर एक दम जबर्दसत उबर के आएगा बिल्कुल भी सकत नहीं होते नहीं बिल्कुल होते हैं जैसा मॉइस्चर आप इसमें अभी देख रहे हैं यह बिल्कुल वैसे ही रहते हैं और यह देखिए मैं आपको यह तोड़ कर दिखाती हूं कि यह कितने बढ़िया बने अपने टेक्स्चर और सॉफ्ट यह देखिए तो आप भी बनाईए मुझे जरूर सब्सक्राइब करना ना भूलें और इसी तरह अपना प्यार मुझे इंस्टर्राम फेस्बुक पर भी जरूर दें सभी रसीपिस की डिटेल्स आप मेरी वेबसाइट को विट पारूल डोट कॉप बर देख सकते हैं थैंक्यू पर वाचिंग को विट पारूल जैहिन जैब सब्सक्राइब कर देख सकते हैं